हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे जो हाल फिलहाल में सरकारी विभाग द्वारा जो भी ग्रुप डी की जिलेवार लिस्ट जारी की गई है, उसके अनुसार दोस्तों कितने बच्चों ने ज्वाइनिंग की है और कितने पोस्टें दोस्तों शेष बची है, क्या सरकार के द्वारा गलत काम किया गया है, क्या दूसरी लिस्ट नहीं लगेगी, सब जानेंगे दोस्तों, वरना आप पछताएंगे, आप इंतज़ार में रहेंगे कि लिस्ट आएगी आएगी और आपकी पढ़ाई भी रह जाएगी। तो सब जानेंगे दोस्तों, सेशन को शुरू करते हैं। अभी तक दोस्तों जो भी आंकड़ा जारी किया गया है उनके अनुसार दोस्तों 18 जिलों में लगभग 8,455 बच्चों ने दोस्तों ग्रुप डी की पोस्ट ज्वाइन कर ली है। इनकी साढ़े आठ हज़ार बच्चों ने दोस्तों इन 18 जिलों में ग्रुप डी की पोस्ट ज्वाइन कर ली है और लगभग दोस्तों 4 जिले बचे हैं, अम्बाला, यमुनानगर, पंचकूला, कुरुक्षेत्र, जिनका दोस्तों आंकड़ा अभी तक अच्छी तरह से उपलब्ध नहीं है। जिलेवार दोस्तों लिस्ट जान लेते हैं। हिसार में दोस्तों सबसे ज़्यादा 1204 बच्चों ने ग्रुप डी में ज्वाइनिंग की है। सिरसा में 422, फतेहाबाद में 498, जींद में 901, करनाल में 308, भिवानी में 503, चरखी दादरी में 378, महेंद्रगढ़ में 440, रेवाड़ी में 445, गुरुग्राम में 400। दोस्तों ऐसी लिस्ट जारी की गई है। हम काम की बात जान लेते हैं वो क्या है। और दोस्तों इन 8,455 बच्चों में वे बच्चे शामिल नहीं है दोस्तों जिन्होंने कोर्ट केस कर रखा है या को जो कोर्ट केस जीत चुके हैं। यानी क्या हुआ था, ग्रुप डी की लिस्ट जारी कर दी थी, रिजल्ट जारी किया था, लेकिन कई बच्चों का नाम नहीं आया था जिनके मेरिट से ऊपर नंबर बनते थे। फिर उन्होंने दोस्तों केस किया और वह बच्चे केस जीत गए थे। हम दोस्तों मान लेते हैं कि जो बच्चे केस जीत चुके हैं वह 500 प्लस होंगे और जो इन ज़िलों के बच्चे बचे हुए दोस्तों हम मान लेते हैं कि इन ज़िलों में लगभग 1500 प्लस बच्चे होंगे। तो दोस्तों टोटल ज्वाइनिंग कितनी हो गई? तो टोटल ज्वाइनिंग हो गई दोस्तों 8,455 तो दोस्तों है 18 ज़िलों के बच्चे, 500 ऐसे बच्चे दोस्तों जो कोर्ट केस जीत चुके थे रिजल्ट के बाद, और 1500 इन चार ज़िलों के बच्चे, यानी कि लगभग दोस्तों 10,500 बच्चे ग्रुप डी की पोस्ट ज्वाइन कर चुके हैं। और ग्रुप डी के लिए दोस्तों रिजल्ट कितनी पोस्टों का जारी हुआ था, तो 10,997 यानी कि 11,000 पदों के लिए दोस्तों रिजल्ट जारी किया गया था। और दोस्तों इन 11,000 बच्चों में से साढ़े दस हज़ार बच्चों ने ज्वाइनिंग कर ली है ग्रुप डी की, तो पोस्ट कितनी बच गई, तो 545 बच गई। और टोटल वैकेंसी कितनी है दोस्तों, तो टोटल वैकेंसी है 13,500, यानी कि साढ़े तेरह हज़ार पाँच सौ वैकेंसी है। अब दोस्तों इसमें से अगर माइनस करके देखें तो दोस्तों 10,455 बच्चों ने ज्वाइनिंग की थी तो तीन हज़ार पैंतालीस, लगभग तीन हज़ार बच्चे दोस्तों बच गए हैं इस तेरह हज़ार में से। और ये पाँच सौ पैंतालीस बच्चे ऐसे हैं दोस्तों जिन्होंने ग्रुप डी की ज्वाइनिंग नहीं की है। तो कुल मिलाकर लगभग दोस्तों पैंतीस सौ छत्तीस सौ पोस्ट बची है, जिस पर दोस्तों दूसरी लिस्ट आएगी। और दूसरी लिस्ट दोस्तों आपको पता कब आएगी, तो लगभग विधानसभा के आसपास आएगी। लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, बहुत से बच्चे सोच रहे थे कि शायद पाँच हज़ार प्लस वैकेंसी या फिर ये शेष पोस्ट बचेगी, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। लगभग पैंतीस सौ छत्तीस सौ पोस्ट ही बचेगी जिन पर सेकंड लिस्ट आएगी। और दोस्तों सेकंड लिस्ट कोई पाँच या चार नंबर नीचे नहीं जाएगी दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा एक नंबर, क्योंकि दोस्तों एक नंबर पर भी हज़ारों बच्चे अटके हुए हैं। तो प्लीज़ आप वेटिंग का इंतज़ार ना करके आप अपनी स्टडी को जारी रखें और नेक्स्ट एग्ज़ाम पर फोकस करें। और दोस्तों मैंने आपके लिए फिर से डेली हरियाणा करंट अफेयर की क्लास शुरू कर दी है विद हरियाणा जीके और इम्पोर्टेंट फैक्ट के साथ, उसे ज़रूर देखें, क्योंकि करंट अफेयर से दोस्तों तीन या चार लगभग पाँच क्वेश्चन बनते हैं और साथ ही साथ आपकी हरियाणा जीके की तैयारी भी अच्छी हो जाएगी। तो उस क्लास को भी ज़रूर देखें। और वीडियो कैसी लगी आप कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.